एक बार फिर से स्वागत है gstudy के इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस अंक में हम बात करने वाले हैं लेखपाल भर्ती की और उस लेखपाल भर्ती की जो तैयारी है वो किस प्रकार से हमें करनी है, तैयारी की संपूर्ण जानकारी, परीक्षा में सफल होने का अचूक मंत्र और साथ साथ में सबसे ज़्यादा जो क्यूरियस होता है वो ये होता है कि स्टूडेंट्स ये पूछते हैं मैक्सिमम कि सर कौन सी किताब पढ़नी चाहिए हमें और उसमें क्या पढ़ना चाहिए, तो ये डिटेल हम यहाँ पे बताने वाले हैं आपको। साथ साथ में तैयारी के लिए जो बैचेस प्रारंभ हो गए हैं जिसमें आपकी तैयारी शुरू की जा रही है, तो वो सब इन्फॉर्मेशन भी हम लोग यहाँ पे जानेंगे। और ऊपर आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि इस प्रकार पढ़ने से कभी नहीं भूलेगा, तो it means कि यहाँ पे हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि हम किस प्रकार से तैयारी करें ताकि हमें जो पढ़ी हुई चीज़ें हैं वो ना भूलें, ठीक है। और आ, सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि जैसे कि स्टूडेंट्स की ये शिकायत होती है कि पढ़ते समय नींद आ जाती है या पढ़ने का मन नहीं लग रहा है, इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, तो देखिए इन सब के बारे में हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। तो ध्यान से आप देखिए, वीडियो को अगर स्किप कर देंगे या फिर आप ठीक है थोड़ा भगा के देख लेंगे, दौड़ा के देख लेंगे इस वीडियो को, तो उस केस में चीज़ें उतने समझ में आपको नहीं आएंगी। तो थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, दस से पंद्रह मिनट का ये वीडियो है, दस से पंद्रह मिनट आप इस चीज़ को समझिएगा और समझने के बाद आपको एक बार मंथन करना है, ठीक है। एक गहन मंथन करने के बाद अगर आप सर्कुलेट करते हैं अपने आप को तो आप पाएंगे कि हाँ बिल्कुल सही है और ये चीज़ें अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो तैयारी आपकी कंप्लीट होगी और सिलेक्शन भी पक्का है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं एक एक करके उन पॉइंट्स की तरफ। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, सबसे पहले हम समझेंगे परीक्षा में सफल होने का अचूक मंत्र क्या है। तो देखिए, अचूक मंत्र मतलब यही है कि लेखपाल परीक्षा के लिए जो क्वालिफिकेशन है टेन प्लस टू है, थोड़ा ध्यान समझिएगा। अब यहाँ पे ये होता है कि स्टूडेंट्स जिन्होंने टेन प्लस टू कर लिया है या जिन्होंने टेन प्लस टू यानी इंटरमीडिएट तीन साल चार साल पाँच साल पहले किया था, पढ़ाई छूट चुकी है, उन्होंने फॉर्म तो भर दिया, एलिजिबल तो वो हो गए, योग्य हो गए, उन्होंने फॉर्म भर दिया, ठीक है, फॉर्म उन्होंने भर दिया। अब समस्या कहाँ पे आती है कि तैयारी यानी पढ़ाई का उनका जो लेवल है वो काफ़ी दिनों से छूटा हुआ है, अब कुछ पढ़ेंगे भी तो उतने अच्छे समझ में आने वाला नहीं है। तो यानी तैयारी आपको पहले से शुरू करनी है। It means form आने से कम से कम छः महीने पहले, यानी कम से कम आप छः माह की तैयारी ज़रूर करें। छः महीने से पहले अगर आपकी तैयारी नहीं है तो ये समझिए कि दो तीन महीने या दो चार दस दिन में कितना भी आप पढ़ लेंगे, चौबीस के चौबीस घंटे भी पढ़ लेंगे, तो फिर सफल होने का चांस नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से पहला पॉइंट तो ये है कि सबसे पहले आप अपना जो एम है वो निश्चित कर लें कि मुझे जो है एम, ठीक है, ये आप जानते ही होंगे, बहुत सी गाइडेंस में बताया जाता है कि सबसे पहले अपना आप एक एम निर्धारित करें। एम निर्धारित कर लें कि हाँ मुझे लेखपाल की परीक्षा पास करनी है, मुझे लेखपाल बनना है, इसमें इंटरेस्ट लीजिए सबसे पहले आप, ठीक है। सबसे पहले आप अपनी रुचि बनाइए, ना कि किसी के कहने पे कि ये फॉर्म आया है भर दिया आपने बस हो गया, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है।
सबसे पहले आपको रुचि अपनी डेवलप करनी है कि हाँ आपको लेखपाल बनना है, एक अच्छी पोस्ट होती है, ठीक है, अधिकारी की पोस्ट है लगभग। तो इस पोस्ट में आपको अगर आना है तो पहले रुचि डेवलप करिए अपनी कि मुझे ये पोस्ट पानी है। दूसरी चीज़, तैयारी के लिए आप अपनी जो प्लानिंग है वो शुरू कर दीजिए। तैयारी आपको कैसे करनी है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, वो सब आपको बताया जाएगा, ठीक है। आपको बस अपना एक जो मन है, जो इंटरेस्ट है, वो एक बार सेट कर लेना इस तरफ। तो छः महीने का प्लान आप लेके चलें। दूसरी बात, अपनी पढ़ाई का एक टाइम शेड्यूल सही करें, ठीक है। पढ़ाई का एक टाइम टेबल ज़रूर बना लें। अब आप कहेंगे सर ये तो पुरानी ही बातें हैं, ये तो हम सब जगह जानते हैं। देखिए पुरानी ही बातें हैं, लेकिन इसको हम कुछ नए तरीके से बता रहे हैं, उसको समझने की कोशिश करेगा। पढ़ाई का टाइम टेबल का मतलब ये नहीं कि हम आपसे कह रहे हैं कुछ भी लिख के और टाइम टेबल चस्पा कर दिए, ऐसा कुछ नहीं है। आप एक फिक्स टाइम करिए, या तो आप फिक्स करिए रात को, या फिक्स करिए सुबह, या दोनों टाइम फिक्स कर सकते हैं आप, एक एक दो दो घंटा, दो दो घंटा फिक्स करते कर सकते हैं, पर्याप्त है, ठीक है। अब समस्या आती है कि उस टाइम टेबल तो बन गया सर, टाइम टेबल बनने के बाद स्टूडेंट्स क्या करते हैं, टाइम टेबल तो बन गया, अब उनके पास अच्छा सही मटेरियल नहीं है, वही वही घिसी पिटी बुक्स हैं और वही पुराने कंटेंट्स उनके पास हैं, तो उसमें पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं आता है। ज़बरदस्ती अगर आप पढ़ेंगे तो आपको नींद ऑब्वियसली आनी ही आनी है। तो उसके लिए क्या करें, देखिए उसके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है, तीसरा पॉइंट, कि आप जो है एक कहीं पे क्लास ज़रूर ज्वाइन कर लें। क्लास, अब समस्या ये कि क्लास, अब लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन में क्लासेस कैसे करें। देखिए क्लासेस आप चाहे तो ऑनलाइन स्टार्ट कर सकते हैं, ऑनलाइन जो है स्टार्ट, जैसे हम भी ऑनलाइन बैच स्टार्ट कर रहे हैं और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, उसमें कोई चार्ज आपको देनी नहीं होगी। तो इससे ये होगा कि डेली बेसिस पे, ठीक है, पर डे आपको जो है जो टॉपिक पढ़ाया जाएगा, सब्जेक्ट का जो टॉपिक पढ़ा दिया गया वो टॉपिक आपको करा दिया गया वहाँ पे। पहली चीज़ तो आपने वहाँ पढ़ लिया, वहाँ बहुत से स्टूडेंट एक साथ जब लाइव आएंगे तो उनकी कमेंट्स आएंगी, डाउट्स होंगी, तो उसमें आपका इंटरेस्ट आएगा, पढ़ने में भी अच्छा लगेगा, समझ में भी आएगा। और उसी दिन सेम डे, जिस दिन आपने वो टॉपिक पढ़ा उसी दिन आप उससे संबंधित जो भी डेटा है, बुक्स हैं, अभी हम बताएंगे कौन कौन सी बुक्स, कौन कौन सी किताबें आपको पढ़नी है, उन किताबों में वो डेटा आप उठाइए, वो पॉइंट उठाइए और उसको आप अपना समझ लीजिए, एक बार पढ़ लीजिए इंटरेस्ट के साथ, ठीक है। इस तरह से आपको पढ़ाया जाएगा कि आपको इंटरेस्ट उसमें आएगा और आप उसको पढ़ के और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो गया। तीसरा पॉइंट तो ये आपको कर लेना है। इससे ये होगा कि आपकी रेगुलरिटी बन जाएगी। आप कितना भी रेगुलर अगर स्टार्ट करते हैं तो उसमें क्या होता है कि ज़रूर कोई ना कोई डिस्टर्बेंस हो जाता है और इसको डिस्टर्ब नहीं करना है आपको, ठीक है। बिल्कुल स्ट्रिक्टली आपको फॉलो करना है, टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आपको स्टडी अपनी शुरू करनी है और छः महीने तक लगातार आपको इसको फॉलो करना है, ठीक है। और फोर्थ पॉइंट ये है कि आपको नोट्स बनाने ही बनाने हैं, ठीक है, नोट्स बनाने ही बनाने हैं। आप अपने रजिस्टर्स, तीन चार रजिस्टर ले लीजिए, GS के लिए, मैथ्स के लिए, रीजनिंग के लिए, hindi के लिए, ठीक है, पर्यावरण के लिए।
ये जो है पर्यावरण कह रहे हैं, ये ग्रामीण परिवेश जो है, तो इस प्रकार से इसके नोट्स आप बना लीजिए, सबके अलग अलग नोट्स बना लीजिए। और जो भी चीज़ आप ऑनलाइन जब क्लास में पढ़ें और उसको जब बुक्स में पढ़ें तो जो पॉइंट आपको उसमें समझ में आ रहा है, जिस पॉइंट में आपको इंटरेस्ट आ रहा है, उसको एक बार ज़रूर लिख लें, रफली लिख लें, लेकिन लिख लें ज़रूर, ठीक है। अब आप देखिएगा कि जैसे ही आपके छः महीने ये कंप्लीट होंगे तो आपके पास खुद का समझा हुआ मटेरियल होगा, जिसको अगर आप एक बार भी रिवाइज कर देंगे तो आपने जितनी छः महीने मेहनत की है वो सारी मेहनत आपको रिवर्स हो जाएगी और उसका आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। तो ये तो हो गए कुछ पॉइंट्स जो कि अचूक हैं। अगर आपने ये फॉलो कर लिया तो हंड्रेड एंड वन परसेंट श्योर है कि जो पोस्ट है वो आपकी है, यानी आपको आपके लिए एक सीट रिजर्व है। अब चलते हैं अगले पॉइंट्स पे। अगला पॉइंट है कि हमें किताबें कौन-कौन सी पढ़नी है, कौन-कौन सी बुक्स हम जो है चूज़ करें, पढ़ें और उन बुक्स में क्या पढ़ें और किस प्रकार पढ़ें ताकि हमें याद हो जाए। तो चलिए एक एक करके समझते हैं। सामान्य हिंदी चार सब्जेक्ट हैं आपके जो कि लेखपाल परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो उन चारों सब्जेक्ट्स के बारे में एक एक करके समझते हैं। सबसे पहला सब्जेक्ट है सामान्य हिंदी। तो सामान्य हिंदी में देखिए दो तरह के कंसेप्ट आपको पढ़ने हैं। पहला तो है व्याकरण संबंधित व्याकरण, और दूसरा है हिंदी का इतिहास, इतिहास संबंधित। अब ध्यान समझिएगा, व्याकरण वाला पोर्शन लगभग 80% कवर करेगा हिंदी को, और इसमें इस व्याकरण वाले पोर्शन में ज़्यादातर जो है जैसे बर्तनी है, विलोम है, पर्यायवाची है, इस तरह के प्रश्न आते हैं जो आप छोटी क्लासेस से पढ़ते हैं। यानी अगर आप इसको थोड़ा सा एक बार अच्छे से तैयार कर लें तो आप हिंदी में 90 से 100% तक कवरअप कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये हमारी मदर टंग है, शुरू से इसी एनवायरनमेंट में हम लोग ढले हुए हैं, जो भी हिंदी भाषी स्टूडेंट्स हैं तो उनके लिए इस सब्जेक्ट को तैयार करना काफ़ी आसान है और इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्ट से पढ़िए, रुचि लगा के कि हाँ ये चीज़ क्या है, कैसे है, क्यों है। रटने की बात नहीं कि नहीं हम ये चीज़ रट रहे हैं, हमको ये सिलेक्शन इसलिए रट रहे हैं, रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं कि कोई रिटर्न एग्जाम नहीं जिसमें आप रट के जाएंगे तो आप टॉपिक लिख देंगे, हेडिंग लिख देंगे, हेडिंग लिख के आप टॉपिक लिख देंगे, उसको जितना ज़्यादा लिखेंगे उतने अच्छे नंबर मिलेंगे, ऐसा कुछ नहीं। यहाँ पे नॉलेज आपकी चेक होनी है, तो नॉलेज चेक होने में आपको केवल चीज़ें कहानी के रूप में पढ़नी है। हम बताएंगे किस तरह से कहानी, क्योंकि हम जो पढ़ाएंगे वो कहानी के रूप में ही पढ़ाएंगे भी आपको। अब देखिए अगला पॉइंट, अब इसमें बुक कौन सी लेनी है। तो देखिए हिंदी के लिए जो बुक है, अब एक बुक आपकी आ रही है हिंदी की लूसेंट की, ठीक है, लूसेंट की बुक आती है, लूसेंट की और भी बुकें बहुत अच्छी है। लूसेंट की एक आती है व्याकरण, वो आप बुक प्रेफर कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी बुक है। उसमें व्याकरण का पूरा पोर्शन कवर किया है, उसके बाद से पर्यायवाची, विलोम, तत्सम, तद्भव, ये सारी चीज़ें उसमें अच्छे ढंग से ब्रॉड लेवल पे कवर की गई हैं। तो आप एक बार उसको पढ़ें, और एक बार पढ़ें मतलब एक साथ लेके नहीं पढ़ना है आपको, जो जो टॉपिक आपको एक एक बार पढ़ाया जाएगा वो टॉपिक आप वहां पे जाके एक बार देख लीजिएगा, आपका तैयारी हो जाएगा।
अब दूसरी बात करते हैं गणित की, मैथ्स की। तो अब मैथ्स में चूंकि जो स्टूडेंट्स की बैकग्राउंड मैथ्स नहीं रही है, जो इंटर जो है मैथ्स से नहीं रहे हैं, बायो से रहे हैं, आर्ट से रहे हैं, कॉमर्स से रहे हैं, वो स्टूडेंट कहते हैं सर मैथ्स आ रही है तो हमारे लिए तो बहुत मुश्किल। ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे जो मैथ्स आपकी आ रही है वो मैथ वही मैथ है जो आपने क्लास सिक्स, क्लास सिक्स से लेके क्लास एट तक पढ़ी हुई है, ठीक है। नाइन टेंथ का थोड़ा सा पोर्शन यहाँ पे आ रहा है, कॉमर्शियल मैथ आ रहा है, व्यवसायिक मैथ यहाँ पे पूछा जाता है, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग मैथ है, जिसमें आप जो डेली जो दिन प्रतिदिन की चीज़ें हैं, जोड़ घटाना, मल्टीप्लाई, ब्याज, जो है कि चाल समय दूरी, ये सब चैप्टर जो हैं डेली संबंधित हैं, डेली रूटीन से संबंधित हैं। तो आप इन चैप्टर्स को उस प्रकार से तैयार करें जिससे कि आपको इसमें इंटरेस्ट आए, ठीक है। और दूसरी चीज़, हम जो क्लासेस कराएंगे उसमें अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम मैथ्स में ये होती है कि वहाँ पे फार्मूले, डेरिवेशन, फार्मूलों को याद करना, फिर उसकी कैलकुलेशंस करना काफ़ी लंबा होता है। तो हम आपको वीडियोस के माध्यम से जो तैयारी कराएंगे ऑनलाइन, उसमें आपको फार्मूले याद करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही पुरानी आपके पास बैकग्राउंड होनी चाहिए, बस इंटरेस्ट आपका एक बार जगना चाहिए। अगर आपने इंटरेस्ट बना लिया है तो आपको कोई भी समस्या नहीं है। अब बात करते हैं बुक की। तो इसके लिए देखिए बहुत से जो ज़्यादातर जगहें हैं, जो भी रिसोर्स है वहाँ बताया जाता है कि आर एस अग्रवाल आप लगा लीजिए। देखिए आर एस अग्रवाल की जो बुक की जो एक लिमिट है वो एक लिमिट है, मतलब उसमें कुछ चैप्टर हैं जो ठीक हैं, हम ये नहीं कह रहे हैं बुक ख़राब है, लेकिन इसमें भी आपकी एक बुक आती है लूसेंट की आती है मैथ्स, ठीक है, मैथ लूसेंट की आती है, वो लगा लीजिए, और एक आप लगा लीजिए आर एस अग्रवाल। ये दोनों बुक्स अगर आप लगा लेते हैं, और लगाने का मतलब ये है कि आपको ये नहीं कि लेके बैठ जाना है और लगाना बस उसको ज़बरदस्ती किसी तरह से आंसर्स देख देख के लगाते चला जाना, ऐसा कुछ नहीं है। आप बस बुक्स आपके पास हैं, ठीक है, नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम सभी रिसोर्स आपको अवेलेबल कराने वाले हैं। अब बात करते हैं सामान्य ज्ञान की। तो सामान्य ज्ञान मतलब GK GS। तो GK GS छोटा सब्जेक्ट है नहीं, बहुत ही अथाह सब्जेक्ट है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए आप इसके लिए भी लूसेंट, ठीक है, लूसेंट की जो बुक आती है पतली वाली, एक पतली सी बुक आती है लूसेंट की GS की, लगभग तीन साढ़े तीन सौ की मार्केट में आपको मिल जाएगी, अपडेट लीजिएगा बिल्कुल। तो उसमें आपका सब कुछ कवर हो जाएगा, ए टू जेड, History यानी इतिहास कवर हो जाएगा, भूगोल कवर हो जाएगा, संविधान कवर हो जाएगा, इकोनॉमी कवर हो जाएगी, खेल संबंधी डेटा कवर हो जाएगा, सब कुछ इसमें आपका लगभग कवर हो जाएगा। इससे ज़्यादा आप पढ़ने की जरूरत नहीं है। बाकी इसके अलावा जो चीज़ें उसमें नहीं होंगी वो हम आपको कवर कराएंगे, क्योंकि वो थोड़ी थोड़ी चीज़ें कवर करने के लिए आपको जो है एक तरह से कह सकते हैं बहुत सी बुक्स परचेज करनी होंगी और उसमें फिर डेटा को एनालाइज करना होगा। तो हम आसान बता रहे हैं कि आपको बस वही एक बुक परचेज कर लेनी है, बाकी आप डेली बेसिस पे जो क्लास अपडेट करेंगे उस क्लास के बेसिस पे आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी। बाकी हम आपका एक एमसीक्यूज कराएंगे, वो आप ज़रूर कर लीजिएगा।
पीडीएफ भी अब अवेलेबल हो रही हैं, तो पीडीएफ भी हम अवेलेबल कराएंगे डेली बेसिस पे, उससे आपकी तैयारी हो जाएगी। यहाँ पे ये बुक क्लियर है। आप चाहें तो current affairs के लिए, current affairs GK में ही current affairs भी आता है, तो current affairs के लिए जो मैगजीन आती है, ईयरली मैगजीन आती है, एक आती है वार्षिकी, तो वो आप ले सकते हैं, ढाई तीन सौ की मिलती है वार्षिकी। वार्षिकी से ये होगा कि क्योंकि आप मंथली मैगजीन लेंगे तो बहुत कॉस्टली पड़ेंगी और बहुत ज़्यादा आपको डिटेल में पढ़ना होगा, उतना डिटेल में आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पच्चीस से तीस परसेंट जी current affairs आएगा, वो चाहे तो आप अगर नहीं भी परचेज कर पाते हैं तो हमारा जो चैनल होगा, इस चैनल के माध्यम से आपको डेली बेसिस पे अपडेट करा दिया जाएगा और फाइनली आपको पूरे मंथ की पीडीएफ हम अवेलेबल करा देंगे। तो ये हो गया आपका GS वाला पार्ट। अब आता है ग्रामीण समाज और ग्रामीण विकास। ग्रामीण समाज और ग्रामीण विकास, तो ग्रामीण समाज और ग्रामीण विकास की अगर बात करें तो इसमें जो है, तो अब जो लास्ट पॉइंट है वो है आपका ग्रामीण समाज और ग्रामीण विकास। तो ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके लिए आ, कह सकते हैं कि कोई एक एग्जैक्ट बुक नहीं मिलेगी आपको। तो इसके लिए एक आ, बुक है जो आप परचेज कर सकते हैं, लेकिन वो बुक अभी अवेलेबल नहीं होगी और अपडेट अवेलेबल चाहिए वो बिल्कुल ठीक है। तो अपडेट अवेलेबल के लिए आप थोड़ा सा वेट करिए, जैसे ही अपडेट इसका आता है तो हम आपको बताएंगे कि इसका अपडेट आ गया है, कौन सा आपको संस्करण यानी कौन सा वर्जन आपको लेना है, तो वो आप उस समय लीजिएगा। अभी आप ये तीन सब्जेक्ट लेके चलिए। हाँ, इसके लिए जो क्लासेस हम कराएंगे उसमें आपको पीडीएफ नोट्स देते जाएंगे, जिससे कि आप इसकी तैयारी कर सकते हैं, नोट्स भी अपने बना सकते हैं। अगर आप बुक्स नहीं परचेज करते हैं तो भी हो सकता है, अच्छी तैयारी हो सकती है हंड्रेड परसेंट। लेकिन हाँ ठीक है, हम आपको बीच में बता देंगे कि कौन सी बुक आप, इसमें जो बुक है उसका नाम क्या है और कौन सा वर्जन आपको लेना है, ठीक है। तो ये हो गए चारों सब्जेक्ट्स की बुक्स और उसको किस तरह से आपको पढ़ना है, तैयार करना है, वो सारा हमने आपको यहाँ पे बता दिया। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, और वो पॉइंट है कि क्लासेस का तैयारी के जो बैच शुरू हो रहे हैं, तैयारी के लिए जो बैच प्रारंभ हो रहे हैं उसको थोड़ा समझ लीजिएगा। आपको gstudy YouTube channel live classes आप जैसे ही विजिट करेंगे, gstudy लिखेंगे, वैसे ही आपको इस तरह का एक टॉप पे इस तरह का चैनल मिलेगा, इस तरह का आइकन बना होगा। वहाँ पे सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन, वहाँ पे आप जानते हैं इस तरह का बेल आइकन रहता है, उस बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जो नोटिफिकेशन ऑन हो जाए, जिससे कि आपको जैसी क्लासेस हो, कोई पीडीएफ हो, कोई मटेरियल हो, कोई न्यूज़ हो, हम आपको देते रहें, आपको वो चीज़ें इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। अब बात आती है टाइमिंग की, तो तीन से पाँच बजे की टाइमिंग होगी। आज से क्लासेस शुरू हैं पंद्रह जून, तो आज आपकी ये पहली क्लास हो रही है, फर्स्ट क्लास इंट्रोडक्शन क्लास चल रही है। केवल इंट्रोडक्शन क्लास में आपको जो चीज़ें हम बता रहे हैं उसको आप फॉलो करें। नेक्स्ट डे से आपकी जो क्लासेस हैं जैसे GS और मैथ, ये डेली बेसिस पे चलेंगी। GS मैथ की क्लासेस डेली होंगी। इसमें hindi और ग्रामीण परिवेश, ये दो जो क्लासेस हैं, ये क्लासेस वीक में दो दिन होंगी, ठीक है, वीक में दो दिन होंगी क्योंकि इतना इनके लिए पर्याप्त है। बाकी फाइव डेज, पाँच दिन, पाँच दिन आपकी ये वाली क्लासेस होंगी जिसमें आपकी मैथ्स और GS होगी। और मैथ जो संडे होगा, संडे के दिन आपका जो है ऑब्जेक्टिव पेपर जो होगा, ऑब्जेक्टिव पेपर जितने भी आपके पुराने पेपर्स हैं, जो भी लेखपाल भर्ती में आज तक आए हैं, उनको हम एक एक करके सॉल्व करेंगे, जिससे कि आपका एक प्रिपरेशन लेवल पता चले आपको कि क्या है और आप जो पढ़ रहे हैं उसका कितना टच उसमें लग रहा है, ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर होती चलें, ठीक है। टाइमिंग आपको यहाँ पे क्लियर हो चुकी है, डे भी आपको क्लियर है। आज फर्स्ट डे है क्लास का, तो इंट्रोडक्शन क्लास थी जिसमें आपको बता चुके हैं कि किस तरह से आपको अपना प्लान करना है, तैयारी करनी है, कैसे अपने अपना एम निश्चित करना है, ये सब कुछ आपको यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं हम। अगर आपको फिर भी कोई डाउट रह जाए तो आप कमेंट बॉक्स में निश्चित रूप से कमेंट करिए और कमेंट करके आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, उसके आंसर्स आपको मिलेंगे। इसके अलावा आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए इस नंबर पे nine nine three five five eight one one four three पे आप मैसेज कर सकते हैं। और आप इसके अलावा चैनल पे एक कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा, अपना मोबाइल नंबर आप दे सकते हैं जिससे कि आपको ग्रुप में जुड़ा जा सके। और पीडीएफ फाइल्स आपको यहाँ पे चैनल्स के माध्यम से ही प्रोवाइड कराई जाएंगी, क्लासेस आपको प्रोवाइड की ही जा रही हैं ऑनलाइन। ऑफलाइन क्लासेस भी आपकी पहले से लगभग 150 वीडियोस आपके बने हुए हैं, तो आप उनको जब भी मन करे, लाइव क्लासेस का तो टाइम है लेकिन बाकी लाइव क्लासेस भी रिकॉर्ड हो जाएंगी तो वो भी आपको बाद में अवेलेबल रहेंगी। तो इसके अलावा डेढ़ सौ वीडियोज़ जो हैं उसमें बहुत से चैप्टर्स मैथ्स के, GS के, रीजनिंग के, हिंदी के कवर किए हुए ऑलरेडी पहले से, उनको भी आप देख के अपनी तैयारी बीच बीच में करते रह सकते हैं जिस तरह से आपका इंटरेस्ट आए। लेकिन ये टाइमिंग आपको फिक्स कर लेनी है डेली बेसिस पे शाम के समय तीन से पाँच का, जो कि लाइव क्लास होगी। आज फर्स्ट डे है तो इसलिए इंट्रोडक्शन क्लास करके छोड़ा जा रहा है केवल। कमेंट्स बहुत कम आए हैं तो इसलिए आप जल्दी से कमेंट्स कर दें कि कितने स्टूडेंट्स लाइव जो है कि तीन से पाँच लाइव हो रहे हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम जो पीडीएफ वाला सिस्टम अपना सेट करें, क्योंकि पीडीएफ वाले सिस्टम में सेट करना पड़ता है कि कितने स्टूडेंट्स को पीडीएफ वहाँ पे अवेलेबल करानी है, तो ये चीज़ हम वहाँ पे सेटिंग्स अपनी कर पाएँ। तो जल्दी से आप कमेंट्स कर दें और कमेंट्स करने के बाद से ये कल से बैचेज जो है स्टार्ट हो रहा है, उसके बेसिस पे क्लासेस अपनी ज्वाइन करें, अपना टाइम टेबल निश्चित करें। और अगर कि कोई भी किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आपको होती है तो आप बिल्कुल हमसे संपर्क कर सकते हैं और चैनल के माध्यम से अपनी सभी डाउट्स को क्लियर करके अपनी तैयारी कर सकते हैं। So again thank you watching the video, thank you and best of luck for your examinations.